हेलो दोस्तों, foreign Ki Duniya में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और मैं रहती हूँ Germany में। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि Germany में अगर आप पढ़ाई करने आते हो तो वो कौन सी सारी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए और इन सारी चीज़ों से ही आपको पता लगेगा कि आगे सारी प्रोसेस कैसी करनी है। एंड अभी मैं आई हूँ Germany में जो Goethe University है उनके कैंपस में। तो आज जब मैं वीडियो में आपको सारी डिटेल्स बताऊंगी तब आपको मैं पूरा कैंपस का टूर भी दूंगी। यहाँ पे उनके सारी बिल्डिंग्स है, आपको भी पता लग जाएगा कि Germany में जो यूनिवर्सिटी है वो अंदर से दिखती कैसी है, कैसे यहाँ पे बच्चे पढ़ाई करते हैं और फ्री टाइम में आपको दिखेंगे आसपास बच्चे बहुत सारे घूम रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको एकदम अनकट वर्जन में भी दिख जाएगी। और सबसे पहले मैं thank you करना चाहती हूँ जो Instagram पे भी फॉलो करते हैं, क्योंकि Instagram पे we have reach more than hundred K. Foreign Ki Duniya पे जो हंड्रेड के से भी ज़्यादा फॉलोअर्स हो गए हैं। And I am definitely sure आपको बहुत एंटरटेनिंग, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोस भी वहाँ पे आ, पता लगती होगी। मैं behind the scene stories post भी करती हूँ और बहुत सारी रियल टाइम Germany आपको देखने को मिलता है। एंड फुल वीडियोस के लिए यूट्यूब तो है ही, यूट्यूब पे भी ज़रूर सब्सक्राइब करना, आपको सारी डिटेल में मैं और भी वीडियोस शेयर करती रहूँगी। अभी हम शुरू करते हैं अपनी वीडियो एंड स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए Germany के बारे में अगर आप पढ़ाई करने आते हो तो कि यहाँ पे कौन सी तरीके की यूनिवर्सिटीज़ होती है। आपने बहुत सुना होगा, बहुत चर्चाएं होती है ये Instagram पे भी, और बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ है जो कहती है कि Germany में एजुकेशन फ्री है। तो इसका मतलब क्या है? तो इसके लिए आपको दो चीज़ें जाननी होगी। एक तो ये कि यहाँ पे यूनिवर्सिटी जो होती है वो होती है public university and private university. तो अगर आपको पब्लिक यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलता है, it means कि आपको ट्यूशन फ़ी नहीं पे करनी पड़ती है, आपको सेमेस्टर कंट्रीब्यूशन ही देना होता है, which is like two hundred से four hundred euros per semester. And uh, कुछ ऐसी स्टेट्स है Germany में जैसे बाडन वुर्टेमबर्ग जो स्टेट है, उन्होंने ये कॉन्सेप्ट अभी लाया हुआ है कि वहाँ पे आपको ट्यूशन फ़ी पे करनी पड़ती है समवेयर अराउंड डेढ़ हज़ार euro per semester. But otherwise जो मोस्टली सारी यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पे पब्लिक यूनिवर्सिटी में एजुकेशन अभी भी फ्री है, क्योंकि आप वहाँ पे ट्यूशन फ़ी नहीं भरते हो, आप बस वहाँ पे जो सेमेस्टर कॉन्ट्रीब्यूशन है वो भरते हो। दूसरी चीज़ है अबाउट प्राइवेट यूनिवर्सिटी। तो ये जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है वो गवर्नमेंट फंडेड नहीं होती है, क्योंकि पब्लिक वाली तो गवर्नमेंट फंडेड होती है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी में क्या होता है कि आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटी है इसके लिए ट्यूशन फ़ी भी पे करनी होती है एंड वो अमाउंट अगर आप देखोगे तो कंपैरेटिवली हायर होती है। पब्लिक के साथ उसको कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि पब्लिक वाले में जो पढ़ाई करते हैं उनका बहुत ही अमाउंट कम में आ जाता है, मतलब it's like equivalent to studying free in Germany, इसलिए उसे कहते हैं Germany में एजुकेशन फ्री है। एंड प्राइवेट में आपको ट्यूशन फ़ी भरनी होती है, सेमेस्टर कंट्रीब्यूशन होता है और ये सारी चीज़ें जैसे नॉर्मल पढ़ाई के लिए होती है सब जगह पे, वैसे प्राइवेट यूनिवर्सिटी में होता है। तो इसलिए अगर पब्लिक यूनिवर्सिटी प्राइवेट यूनिवर्सिटी की बात करें तो पब्लिक यूनिवर्सिटी में एजुकेशन फ्री है, प्राइवेट में एजुकेशन फ्री नहीं है। और एक दूसरी चीज़ कि पब्लिक यूनिवर्सिटी में इंपॉर्टेंट है कि आपको अच्छे मार्क्स होने चाहिए। मतलब कंपटीशन इतनी ज़्यादा होती है, जिनके अच्छे मार्क्स आते हैं Bachelors में या फिर जिनके आईएल्ट्स स्कोर अच्छा है, ए वन एजुकेशन मतलब ए वन सर्टिफिकेट है, ऐसे स्कोर्स है, तो उनके लिए स्कोर्स मैटर करते हैं तो मेरिट पे ही वहाँ पे एडमिशन मिलता है। तो इसलिए पब्लिक यूनिवर्सिटी में आपके अच्छे मार्क्स होंगे तो आपको आसानी से एडमिशन मिलेगी, क्योंकि कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि पब्लिक यूनिवर्सिटी में ना एजुकेशन की क्वालिटी बहुत अच्छी है। पब्लिक है, इसका मतलब ऐसा नहीं कि you know university matter नहीं करती या एजुकेशन अच्छा नहीं होगा। पब्लिक यूनिवर्सिटी Germany की बहुत फेमस है, तो इसलिए बहुत कॉम्पिटिशन भी होती है यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए। एंड प्राइवेट यूनिवर्सिटी में मेरिट पे इतना ज़्यादा इवेल्यूशन नहीं होता, आप फीस पे कर रहे हो, जो यूनिवर्सिटी का स्ट्रक्चर है उसके हिसाब से ये कर रहे हो, तो आसानी से फिर भी एडमिशन मिल जाता है। तो जिनको पब्लिक में आसानी से नहीं एडमिशन मिलता वो ट्राई करते हैं कि चलो थोड़े से पैसे पे करके they can start education in private university in Germany. ये तो आपको पता लग गया कि पब्लिक एंड प्राइवेट यूनिवर्सिटी में डिफरेंस क्या है। अभी जानना ये ज़रूरी है कि यहाँ पे टाइप्स कितनी है यूनिवर्सिटीज़ के, क्योंकि उसके हिसाब से आपको पता चलेगा कि आपके रिलेवेंट कौन सी यूनिवर्सिटी है और आपने कौन सी यूनिवर्सिटी को अप्लाई करना है। तो यहाँ पे अगर यूनिवर्सिटी के टाइप्स की बात करें तो एक तो होती है टेक्निकल यूनिवर्सिटी, जिनका अप्रोच बड़ा ही थियोरेटिकल होता है एंड रिसर्च बेस्ड अप्रोच होता है। एंड दूसरी होती है यूनिवर्सिटी ऑफ अप्लाइड साइंस, तो इनका अप्रोच बड़ा ही प्रैक्टिकल ओरिएंटेड होता है। जो थर्ड कैटेगरी है that is college of arts and music, जहाँ पे जो क्रिएटिव फील्ड के लोग हैं जैसे आर्टिस्ट, डिज़ाइनर्स, म्यूजिशियन, ये भी एडमिशन ले सकते हैं। और एडमिशन की रिक्वायरमेंट भी होती है कि जब आप एडमिशन के लिए अप्लाई करते हो तब आपने स्पेसिफिकली आपका टैलेंट है इस प्रोफेशन में या इस फील्ड में, ये डेमोन्स्ट्रेट करना होता है, तो वो आप उसके लिए एडमिशन रिक्वायरमेंट्स भी चेक कर सकते हो। और जो फोर्थ कैटेगरी है वो है यूनिवर्सिटी ऑफ कोऑपरेटिव एजुकेशन, जिसमें आता है ड्यूअल स्टडी प्रोग्राम। अभी ड्यूअल स्टडी प्रोग्राम आपने सुना ही होगा, जो वोकेशनल ट्रेनिंग है जिसमें आप पढ़ाई भी कर सकते हो और साथ में प्रैक्टिकल नॉलेज भी गेन कर सकते हो by working in some company. तो ये उनके लिए ऑप्शन अच्छा है जो अपनी पढ़ाई जल्दी ख़त्म करना चाहते हैं और साथ ही जल्दी से काम भी करना चाहते हैं, क्योंकि उनको प्रैक्टिकल नॉलेज भी मिल जाता है। फिर जो सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपके दिमाग में आएगा, क्योंकि मुझे ये सारे सवाल Instagram पे भी लोग पूछते हैं क्वेश्चंस में कि Germany आ रहे हैं तो पढ़ाई के लिए क्या German Language कंपलसरी है? तो सबसे पहले ऑनेस्टली अगर बताऊँ तो अगर आप Bachelors करने के लिए आ रहे हो तो German Language इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैक्सिमम जो Bachelors कोर्सेज होते हैं वो है German Language में। तो जो भी Students Bachelors करने के लिए आते हैं minimum B one B two level की जर्मन उनको आनी ही चाहिए, क्योंकि ताकि वो प्रॉपर Bachelors जो है आपका German Language में कर सके। और अगर मैं Masters की बात करूँ तो एक खुशखबरी ये है कि Masters करने के लिए आपको German Language कंपलसरी नहीं है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द कोर्सेज जो है Germany में वो Masters के लिए इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल है। बट कुछ कोर्सेज ऐसे भी होते हैं, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्सेज भी, जहाँ पे उनको ना मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है कि आप ए वन सर्टिफिकेट दिखाओ या फिर ए टू सर्टिफिकेट्स दिखाओ। तो डिपेंडिंग आप कौन से कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हो, कौन सी यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई कर रहे हो, उसके हिसाब से रिक्वायरमेंट्स चेंज हो सकती है। But A one A two certificate भी पूछ सकते हैं। बट कुछ ऐसे भी कोर्सेज होते हैं जहाँ पे बिल्कुल भी A one A two certificate की भी ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट आईएल्ट्स की भी ज़रूरत नहीं होती, आईएल्ट्स के जो मार्क्स होते हैं उसके लिए भी ज़रूरत नहीं होती। उसके लिए आप वो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन का जो सर्टिफिकेट है कि आपने जो आपकी एजुकेशन है वो इंग्लिश लैंग्वेज में की है, वो अगर सबमिट करते हो तो आईएल्ट्स का भी रिक्वायरमेंट नहीं होगा।
तो ये है कि Masters करने आ रहे हो तो स्टिल इंग्लिश के ऑप्शंस है, बट अगर आपका पूरा कोर्स जो है वो इंग्लिश में होगा, अच्छी बात है, आपको ऐसा जर्मन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट अगर आप Germany में आते हो ना और आपको अगर दोस्त बनाने हैं, यूनिवर्सिटीज़ में लोगों से बातें करनी है और in fact day to day life के लिए अगर सुपरमार्केट में जाना है, कुछ सामान लेना है और ये सारी एक्टिविटीज़ करनी है, तब तो आपको German Language की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे ना बड़ा आसानी से आप यहाँ पे रह पाओगे, आप लोगों से फ्रेंडशिप कर पाओगे। अदरवाइज़ हमेशा ये रहेगा कि आप इंग्लिश स्पीकिंग लोग ही ढूंढोगे या फिर बात करनी होगी तो आप इतने आसानी से कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे। तो ये सब लोग समझते हैं यहाँ पे Germany में कि आप बाहर से आ रहे हो, आपने जर्मन सीखी है तो आप इनिशियल लेवल पे हो, कोई आपको ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि आप एकदम फ्लुएंटली जर्मन बात करो। इतना टाइम रहने के बाद भी यहाँ पे बहुत सारे जो बाहर से लोग हैं कोई भी फ्लुएंटली इतना नहीं बात करता है, एंड दैट्स कम्प्लीटली फाइन। जो भी बाहर से आ रहा है वो कोशिश कर रहा है, वो जर्मन सीख रहा है, ये सब यहाँ पे लोगों को भी पता है। But at least instead of nothing कुछ तो आती है, वो इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए जर्मन भी आनी ज़रूरी है। तो अगर अभी तक आपने जर्मन नहीं सीखी है तो स्टिल मैं हमेशा मेरे Instagram पे भी प्रमोट करती हूँ कि आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ में A one level, A two level ये सीखना स्टार्ट कर सकते हो। और मेरा मेन यही इंटेंशन है कि जो Students हैं वो इतने पैसे दस दस पंद्रह हज़ार रुपये लगते हैं इंडिया में ए वन लेवल के लिए, ए टू लेवल के लिए, और ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। तो मेरा, मैं इसीलिए ये सपोर्ट करती हूँ कि फाइव थाउजेंड रुपीज़ में आपको इंपॉर्टेंट है, अगर आपको पढ़ाई करने की इच्छा होगी, अगर वो कुछ अचीव करना है तो इंपॉर्टेंट है कि आपको सोर्स मिल गया, लिमिटेड अमाउंट में भी अगर वो मिल गया है रिसोर्स तो उसका यूज़ करो एंड पढ़ाई करना आप स्टार्ट कर सकते हो। Then there is no limitation, और फिर पैरेलली आपको फिर प्रोसेस पता ही है और फिर उसके अकॉर्डिंगली आप अपने आप को प्रिपेयर भी कर सकते हो। और एक बहुत कॉमनली मुझे क्वेश्चन पूछा जाता है कि Germany में अगर पढ़ाई करनी है तो क्या कोई एज रिस्ट्रिक्शन है क्या, कितने साल तक के लोग पढ़ाई कर सकते हैं? तो सबसे पहले तो ये समझो कि यहाँ पे कोई एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है। मैं ऐसे लोगों को जानती हूँ, कुछ ऐसे लोगों को मिली भी हूँ जो आपको पीछे भी दिख रहे हैं, उनकी एज कुछ फोर्टी फोर है। कुछ दूसरे भी लोगों को मैं मिली हूँ जिनकी एज थर्टी सेवन, थर्टी नाइन ऐसे है और वो यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, Masters कर रहे हैं, PhD कर रहे हैं। तो एज रिस्ट्रिक्शन कोई नहीं है। अगर आपको करनी है, Masters करनी है, PhD करनी है तो स्टिल ऑप्शन है एंड आप Germany में अप्लाई कर सकते हो। और एक चीज़ जानना ज़रूरी है कि यहाँ पे अगर आपको Germany में पढ़ाई करनी है तो कितने टाइम पहले से आपको you know सारी प्रोसेस स्टार्ट करनी पड़ेगी। तो I would say minimum एक साल पहले से ही आपने रिसर्च करना स्टार्ट करना चाहिए कि आपको कौन सा कोर्स करना है, कौन से यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। ये सारी चीज़ें मैं पूरे डिटेल, अ, प्रोसेस जो है स्टेप बाय स्टेप ये अगली वीडियो में स्पेशली उसके लिए बनाऊंगी मैं, ताकि आपको सारी स्टेप्स पता लगे। बट एक इंपॉर्टेंट जानना ये ज़रूरी है कि यहाँ पे दो इंटेक्स होते हैं, एक होता है समर इंटेक और दूसरा होता है विंटर इंटेक। और एक बहुत कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन है कि Germany में अगर पढ़ाई करने के लिए आ रहे हैं तो कितनी अमाउंट लगेगी, क्या कॉस्ट क्या होगी। तो देखो, अ, इरिस्पेक्टिव ऑफ आप पब्लिक यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो या फिर प्राइवेट यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो, एक अमाउंट होती है, वो है ब्लॉक्ड अकाउंट की अमाउंट। तो वो आपको इनिशियली साइड में रख, लग, अ, रखनी पड़ती है before even coming to Germany. तो आप पूछो कि ब्लॉक्ड अकाउंट क्या है, तो ब्लॉक्ड अकाउंट बेसिकली एक अकाउंट है जिसमें आप पैसे जमा करोगे समवेयर अराउंड, साढ़े दस हज़ार यूरो से ग्यारह हज़ार यूरो के रेंज में वो अमाउंट है, वो आप पहले ही बैंक में डिपॉजिट करोगे जैसे ही आपको एडमिशन मिल जाता है, क्योंकि वो जो ब्लॉक्ड अमाउंट है वो है बेसिकली आप जब Germany आते हो तब आप यहाँ पे एक्सपेंस कर सकते हो। इसका एक काइंड ऑफ एक safety deposit kind of amount है। तो एंड ऑफ द डे जब आप Germany आते हो पर मंथ के लिए आप कितने अमाउंट विड्रॉ कर सकते हो, आठ सौ, आठ सौ पचास यूरो, ऐसे वो अमाउंट आप आपके खर्चे के लिए, मतलब रेंट पे करने के लिए, आपको कुछ सामान खरीदना है, मंथली एक्सपेंस के लिए वो अमाउंट आपके लिए होती है। तो वो जो ब्लॉक्ड अमाउंट है that is basically for you, for your expense. तो ये अमाउंट तो आपको रखनी होती है। फिर अगर डिपेंडिंग आपका प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, पब्लिक यूनिवर्सिटी है, उसके हिसाब से फिर ऊपर की कॉस्ट वेरी होगी। और मैंने और भी बहुत सारी वीडियोस बनाई है, उसमें भी आप चेक कर सकते हो। मैंने ये भी वीडियो बनाई है कि यहाँ पे स्टूडेंट का एक्सपेंस कितना होता है पर मंथ के लिए। बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं कि ये जो ब्लॉक्ड अमाउंट है साढ़े दस हज़ार, ग्यारह हज़ार यूरो, ये बहुत बड़ी अमाउंट है, तो इसका कैसे इंतज़ाम करें। तो देखो, इसके लिए तो लोन या कुछ आप अप्लाई कर सकते हो इंडिया में, बट एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी, वो बस आपको अमाउंट अरेंज करने का थोड़ा टास्क होगा, बट जैसे ही आप Germany में आते हो ना, वैसे ही आप यहाँ पे पहले दिन से ही जॉब कर सकते हो। तो that is like a biggest plus point. बहुत सारे स्टूडेंट्स आके यहाँ पे पहले ही रिसर्च करते हैं। आजकल के बच्चे इतने इंटेलिजेंट हो गए हैं, इंडिया से ही रिसर्च करते हैं कि कहाँ पे जॉब कर सकते हैं, पार्ट टाइम जॉब। कोई भी ये नहीं एक्सपेक्ट करता कि आप ऑफिस में एकदम नाइन टू फाइव जॉब करना स्टार्ट करो, क्योंकि यहाँ पे पार्ट टाइम जॉब इसलिए कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे इंडिया में क्या होता था, Masters करनी है, Bachelors करनी है, आप मंडे टू फ्राइडे जैसे कॉलेज में होता है नाइन टू फाइव आप जाते हो, नाइन टू सिक्स जाते हो कॉलेज, ऐसे लेक्चर्स होते थे। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, आपको टाइम टेबल दिया जाता है कि हफ्ते में इतने दिन लेक्चर्स होंगे, इतने घंटे के लेक्चर्स होंगे, बट बाकी के टाइम फ्री होता है। And officially you are allowed to work twenty hours per week. Plus अगर मिनिमम वेज की बात करें तो यहाँ पे आप ट्वेल्व यूरो पर आवर इतना कमा सकते हो, ये तो मिनिमम है। प्लस डिपेंडिंग आप कौन सी जॉब करते हो और किस तरीके का आपका जॉब प्रोफाइल है, उसके हिसाब से तो बच्चे यहाँ पे अठारह बीस यूरो पर आवर भी कमा लेते हैं। अगर ओवरऑल देखा जाए ना तो लाखों में भी यहाँ पे बच्चे पढ़ाई के साथ कमाते हैं, एंड दैट्स वेरी नॉर्मल. और ये जो Goethe University का कैंपस है फ्रैंकफर्ट वेस्टर्न का, इतना ह्यूज कैंपस है। इनफैक्ट यहाँ पे बोर्ड पे ही उनका पूरा मैप भी है कि यहाँ पे कितने सारे अलग अलग बिल्डिंग्स है, पूरे स्पेशली डिपार्टमेंट्स है, जैसे फाइनेंस डिपार्टमेंट भी है, स्पेशली लॉ डिपार्टमेंट, साइकोलॉजी, बहुत सारे आप यहाँ पे देख सकते हो। सेमिनार के लिए भी यहाँ पे स्पेसिफिकली बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है, ये देखो सेमिनार हाउस एंड इतने सारे ऑप्शंस है। प्लस यहाँ पे ऐसे पूल एरिया भी है छोटा सा, जहाँ पे हमने वीडियो स्टार्ट करी थी। प्लस ये सारा जो बोर्ड है यहाँ पे सारे एक्टिविटीज़ जो होती है, जैसे अभी समर सेमेस्टर चल रहा है 2022, तो उसके लिए क्या यहाँ पे टाइम टेबल है उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन है। प्लस समर टाइम मतलब Germany में बेस्ट टाइम होता है, एंड स्पेशली स्टूडेंट जो यहाँ पे पढ़ाई करते हैं ना वो इतना एंजॉय करते हैं क्योंकि इतने सारे समर फेस्टिवल्स होती है, परफॉर्मेंसेस होती है, तो बहुत सारे यहाँ पे मज़ेदार एक्टिविटीज़ होती है। यहाँ पे Germany में बच्चों के लिए तो बहुत ही मज़ेदार टाइम निकलता है जो भी यहाँ पे पढ़ाई करते हैं। कुछ तो ग्लिम्स मैंने यहाँ पे ही देखे, जैसे कि फ्रैंकफर्ट, क्लोन, बर्लिन में कोई आर्टिस्ट परफॉर्म करने के लिए आते हैं तो सारे बच्चे वहाँ पे भी जाते हैं।
तो ये तो बहुत ही एक बड़ा सा कैंपस है, आपको अंदर से मैंने जितना दिखाने की मतलब पॉसिबिलिटी थी उतनी मैंने दिखाने की कोशिश करी है। तो मैंने कोशिश करी है आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताने की। इसके बाद वाली वीडियो में ना मैं आपको पूरा डिटेल प्रोसेस बताने वाली हूँ स्टेप बाय स्टेप जो आप फॉलो कर सकते हो Germany में एडमिशन लेने के लिए। बट अभी आई होप जो इन्फॉर्मेशन मैंने अभी शेयर करी है related to study in Germany वो आपको हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, इसे और भी लोगों के साथ शेयर करना, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बस वीडियो देखते हैं चले जाते हैं, बट यार थोड़ा सपोर्ट करना है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। एंड मिलते हैं अब हमारी अगली वीडियो में। अंटिल then, auf Wiedersehen.